हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gunjan Guruji पे। आज हम आप लोगों के लिए रीजनिंग के पंद्रह अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में इस video में बताएंगे, इसलिए आप video के अंत तक बने रहिएगा। इस video में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे, देखिए जैसे प्रश्न या दोस्तों मकड़ी का संबंध यहाँ पर कीट लिखा है, तो इसी प्रकार से मगरमच्छ का संबंध क्या होगा, क्वेश्चन मार्क है, जैसे कौन सा होना चाहिए इन चारों ऑप्शन में से। इसी तरीके से आप आगे बढ़ेंगे, आपको प्रश्न देखने को मिलेगा कि दी गई आकृति को बनाने के लिए कम से कम कितनी सीधी रेखाओं की जरूरत है। नीचे इन चार ऑप्शन है, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा होगा। बिल्कुल शॉर्ट तरीका बताएंगे जो देखते ही आप प्रश्न सॉल्व कर लेंगे। और ये पार्ट नंबर हम लोगों का तीस है, जिससे इससे पिछले पार्ट नहीं देखे हैं तो चैनल पे जाके video सेक्शन में देख सकते हैं, सारे पार्ट आपको सीरियली ढंग से मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं पहले नंबर क्वेश्चन पे, क्या कर रहा है और कैसे करेंगे। और इन सभी क्वेश्चनों का पीडीएफ आप टेलीग्राम पे ले सकते हैं, लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि मकड़ी का संबंध लिखा है दोस्तों कीट, तो उसी प्रकार से मगरमच्छ का संबंध क्या होगा। तो देखिए मकड़ी हम लोगों का किसके अंतर्गत आता है आपको पता है। इस जगह पर आप बोल सकते हैं कि मकड़ी जो है इस तरीके से मकड़ी कीट वर्ग से है। यहाँ पर क्या हो जाएंगे दोस्तों, कीट वर्ग के अंतर्गत आते हैं, कीट वर्ग से संबंधित है, इस तरीके से कीट वर्ग से संबंधित है। उसी प्रकार से कहा जाए दोस्तों मगरमच्छ, यहाँ पर जैसे हम लोगों के सामने मगरमच्छ किससे संबंधित हो जाएंगे, तो आपको पता है कि मगरमच्छ हम लोगों का रेंगने वाले जानवर के अंतर्गत आ जाएंगे। क्या हो जाएंगे दोस्तों, यानी कि अगर देखा जाए यानी कि यहाँ पर कह रहा है कि रेंगने, रेंगने वाले क्या हो जाएंगे, जलचर। यहाँ पर ऑप्शन नंबर जलचर, इसके लिए वहाँ पे ऑप्शन नंबर आपका ए क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा कि मगरमच्छ क्या हो जाएंगे, रेंगने वाले जलचर के अंतर्गत आ जाएंगे। तो इस प्रश्न का आंसर कौन सा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट कर चुका है। बस आपको यही समझना है कि मकड़ी जो है वो कीट वर्ग से संबंधित है, तो मगरमच्छ क्या हो जाएंगे, रेंगने वाला जलचर से संबंधित होगा। अगला प्रश्न देखा जाए दोस्तों हम लोगों के सामने रक्त संबंध यानी ब्लड रिलेशन से संबंधित प्रश्न दिया गया है। करे एक फोटोग्राफ में एक लड़के को दिखाते हुए अखिल कहता है, यानी यहाँ पर क्या हो जाएंगे, इस जगह पर हम लोग अखिल को ले लेते हैं, यानी अखिल कहने वाला है। वही कह रहा है कि अखिल कहता है कि यह मेरी माता, ये देखिए खुद का है, यह मेरी माता, यहाँ पर हो जाएंगे माता, मेरी माता के एकमात्र पुत्र, यानी एकमात्र पुत्र क्या हो जाएंगे दोस्तों, खुद यहाँ पर अखिल हो जाएगा। एकमात्र पुत्र की बात क्या है तो खुद अखिल कह रहा है कि देखिए साफ एक फोटोग्राफ में एक लड़के को दिखाते हुए अखिल कहता है ये मेरी माता के एकमात्र पुत्र का पुत्र, यहाँ पर क्या लिखा है दोस्तों, यानी पुत्र का पुत्र, यानी इसका क्या हो जाएंगे, पुत्र हो जाएंगे। तो ठीक है, तो इसका भी हमने पुत्र बना लिया। तो कह रहा है कि अखिल जो है करें कि उक्त लड़के से कैसे संबंधित, अखिल इस लड़का से, यानी जो खुद यहाँ पर ये लड़का है यही क्या है दोस्तों, लड़का हुआ, यानी यहाँ पर जो बात कर रहा है लड़का कौन सा, तो खुद ये हुआ ये जो पुत्र, तो इसका अखिल कौन हो जाएगा, पिता हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका थर्ड क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर होगा। घबराना नहीं है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और कई बार देख रहे हैं आजकल इस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया है कि एक फोटोग्राफ में एक लड़के को दिखाते हुए इशारा कर रहा है कि यह मेरी माता के, तो वही लिखा है कि मेरी माता के एकमात्र पुत्र का पुत्र है, तो अखिल उस लड़के से कैसे संबंधित हो जाएगा, तो अखिल जो है उस लड़का का कौन हो जाएगा, पिता होगा। अगला प्रश्न देखा जाए दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कह रहा है कि दी गई आकृति को बनाने के लिए कम से कम कितनी सीधी रेखा, यहाँ पर क्या लिखा है दोस्तों, सीधी रेखा की जरूरत है। तो चलिए बताते हैं कि कितना सीधा रेखा का प्रयोग क्या है। तो ये देखिए एक सीधा रेखा, यहाँ से देखा जाए दो सीधा रेखा, इसी तरीके से इधर से लेंगे तो हम लोगों का तीन हो गया। अब देखिए यहाँ पर ये हो गया चार, उसी प्रकार से इसको लेंगे पाँच, ये क्या हो जाएंगे छः। तो छः सीधा रेखा तो आप ऐसे अकाउंट कर लिए। छः के बाद देखिए यहाँ से लेंगे ये हो जाएगा सात, इसको लेंगे तो ये हो जाएगा आठ, इधर से क्या हो जाएगा दोस्तों नौ। अब इसी तरीके से आगे बढ़ते हुए देखिए यहाँ पर लेंगे तो ये क्या हो जाएगा हम लोगों का दस इधर से, और उसी प्रकार से ये हो जाएगा ग्यारह, और इसको लेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों बारह। तो टोटल कितना सीधा रेखा हो जाएगा न्यूनतम, यानी इस फिगर में तो बारह हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड में दिया गया है। तो उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे किस टाइप के क्वेश्चन आए तो कैसे करेंगे। अगला प्रश्न देखा जाए डाइस यानी पासा वाले प्रश्न दिए गए हैं, तो चलिए देखिए इसको कैसे करेंगे। तो देखिए जैसे अगला प्रश्न दिया गया हम लोगों के सामने, यहाँ पर इसको कैसे करेंगे, कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्न में पूछे गए प्रश्न के सही विकल्प का चयन कीजिए और एक पासे की दो स्थितियां नीचे दर्शाई गई है। जब अधोतल में दो बिंदुएं शीर्ष पर हो तो उसकी संख्या कितनी होगी, यानी यहाँ पर क्या कहा रहा है कि दो बिंदुओं के विपरीत सतह पर आपसे पूछा गया। लेकिन इस जगह पर कौन सा क्वेश्चन दिया है कि दो बिंदुएं हो तो शीर्ष पर, तो बिंदुओं की संख्या कितनी होगी, तो आप इसको कैसे निकालेंगे। तो देखिए कॉमन इन दोनों में मिल क्या रहा है, जैसे एक यहाँ मिल रहा है, एक यहाँ मिल रहा है, और तो कोई मिलने वाला है नहीं, दोनों पासा में कॉमन है क्या, नहीं। तो यहाँ पर ऐसे कर लेते हैं दोस्तों, सबसे बेस्ट है कि एक बिंदु मिल रहा है, इसमें भी एक बिंदु मिल रहा है। अब देखिए तो एक तो मिल रहा है, ये दोनों क्या हो गया कॉमन, कॉमन हो गया। अब इसी के बाद आप क्या करेंगे, यानी इसमें भी एक मिला है, इसमें भी एक मिला, तो इस तरीके से यहाँ पर ले लेते हैं। और इसको क्या करना है, घड़ी की सुई की दिशा में चलना है, जहां से कॉमन मिला वहां से घड़ी की सुई की दिशा में। तो एक कॉमन था तो एक के बाद हो गया तीन, और पहला पासा में क्या हो जाएंगे पाँच। उसी प्रकार से एक के बाद इसमें चलेंगे घड़ी की सुई की दिशा में, तो एक के बाद हो जाएगा दो, और दो के बाद क्या हो जाएगा चार। तो यहाँ पर उसने कहा कि दो बिंदुएं हो शीर्ष पे तो तल पे क्या होगा, तो सीधा सा आंसर ही निकल गया कि देखिए दो के विपरीत क्या हो जाएंगे दोस्तों तीन हो जाएगा।
उसने कहा है कि अगर दो बिंदु शीर्ष पर है तो दो अगर शीर्ष पे है तो तीन होगा, और तीन शीर्ष पे है तो उसके जस्ट नीचे क्या होगा, दो होगा। यानी इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, उसने कहा दो के, तो दो के विपरीत क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीन है कि नहीं, तो ऑप्शन नंबर आपका दूसरा क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का आंसर होगा। देखिए है कुछ भी नहीं प्रश्न में, आपसे कहा रहा है कि दो बिंदु हैं हो तो शीर्ष पर बिंदुओं की संख्या कितनी होगी। अगर दो शीर्ष पे है तो दो को अगर शीर्ष पे ले रहे हैं तो उसका यानी कि नीचे में क्या आएगा, तीन आएगा। ऑप्शन नंबर आपका दूसरा क्या हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर। बस यही आपको लॉजिक याद रखना है। जो कॉमन है, जहां पर जो बिंदु मतलब दोनों में मिल रहा है उसको हटा लीजिए, उसके बाद घड़ी की सुई की दिशा में चल दीजिए, उसके बाद आपका आंसर। देखिए ना, हमने जैसे किया यहाँ के बाद तीन आया, तीन के बाद पाँच, तो देखिए तीन और पाँच लिखे कि नहीं आवा। उसी प्रकार से एक के बाद दो और चार, तो देखिए एक कॉमन हुआ, इसके बाद दो और चार लिख दिए, तो जो जिसके ऊपर और नीचे है खुद उसी का हो गया। यानी दो के विपरीत यहाँ पर क्वेश्चन में कहा रहा था दो के, तो दो के विपरीत क्या हो जाएगा हम लोगों का, तीन होगा। अगला प्रश्न कहा जाए दोस्तों, पांचवा नंबर क्वेश्चन दिया है। देखिए इसको कैसे करेंगे, निम्नलिखित में से पांच में से चार किसी तरीके से एक समान है, उन समूह में से कौन सा जो समूह से संबंधित नहीं है। यानी इसमें देखिए पांच लिखा रहे, चार लिखा रहे, उससे मतलब नहीं, आपको ये बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से एक क्या है दोस्तों अलग है, और कौन सा अलग है वही बात आपको बताना है। तो देखिए सबसे पहले इसका रूल है कि वर्ग और घन को देखना होता है। यहाँ पर आपको क्या देखना है, वर्ग और घन। अगर ये नहीं मिलेगा तो फिर आपको किस पे जाना होगा, अभाज्य संख्या, यानी क्या हो जाएगा हम लोगों का अभाज्य। अभाज्य भी नहीं मिले तो आपको क्या लगाना होगा, सम, और फिर क्या लगाना होता है, विषम। अगर ये भी लॉजिक नहीं लगेगा तो फिर आपको क्या लगाना होता है, विभाज्यता का नियम। विभाज्यता के नियम के बाद यहाँ पर लिख देते हैं, यानी हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा, विभाज्यता का नियम। अगर ये भी नहीं लगेगा तो फिर आपको अंकों पर आधारित, तो एक एक नियम आपको याद रखना होगा। यानी पहला ये हो गया, दूसरा ये हो गया, तीसरा ये हो गया, चौथा, और ये क्या हो गया, पांच रूल होता है। और इसी पांच रूल पे जो है क्वेश्चन पूछा गया। तो सबसे पहला रूल ही यहाँ पर लग जाएगा वर्ग और घन वाला। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले यही वाला हो जाएगा कि ये क्या है हम लोगों का तेरह का क्या है दोस्तों, वर्ग है, यानी स्क्वायर है, बाकी कोई नहीं है। तो इस प्रश्न का आंसर, बाकी देखिए किसी का स्क्वायर है क्या, ये स्क्वायर ये स्क्वायर किसी का है ही नहीं, तो सीधा सा है कि इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये किसी का क्या है, वर्ग है, इसी वजह से ये वाला क्या हो जाएगा, भिन्न हो जाएगा। तो देखिए जैसे अगला प्रश्न आ गया हम लोगों के सामने, यहाँ पर कहा जा रहा है दोस्तों एक इस तरीके से नंबर लिखा हुआ यानी संख्या दिया गया है, कह रहा अंकों के समूह के पहले कह रहा है कि और छठे अंक की स्थिति आपस में बदल दिया जाए, यानी यहाँ पर क्या रहा, अंकों के समूह के पहले और छठे अंकों की स्थिति आपस में बदल जाए, बदल दी जाए। इसी प्रकार से दूसरे को सातवें से बदल दिया जाए। लेकिन यहाँ पर सब चीज मेंशन किया हुआ है। इसी प्रकार से जारी रखा है तो निम्नलिखित में से पुनर्व्यवस्थित करने के बाद दाएं से हम लोगों का चौथा कौन सा होगा। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, सबसे पहले जो दिया गया है ना उसको लिख लीजिए। यहाँ से क्या कर लीजिए दोस्तों, इसी को सबसे पहले इसी को लिखना, जैसे पाँच नौ, उसके बाद जीरो, उसके बाद लिखा हम लोगों के सामने चार, यहाँ पर लिख देते हैं चार, चार के बाद हो जाएगा छः, उसके बाद लिखा है दो, उसके बाद सात, उसी तरीके से हम लोगों के सामने आठ और एक और तीन। उसने क्या कहा है कि पहला को यानी कि छठे से, यहाँ पर देखिए समूह के पहले से किससे, तो छठे से बदलना है, यानी कि छठा कौन हो रहा है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, यानी यहाँ से हो रहा है, तो इसको इस तरीके से बदला जाएगा। इधर हो जाएगा हम लोगों के सामने, यानी कि दो को किससे बदलना होगा, यानी कि दो, उसके बाद हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा, इस तरीके से हम लोगों को पहल, उसने कहा कि पहला को, पहला वाला को छठे से बदल दिया जाए, उसी प्रकार से दूसरा वाला को क्या करना है दोस्तों, सातवें से बदल देना है। तो यानी यहाँ पर हो जाएगा दो, उसके बाद हम लोग ले लेते हैं सात, उसके बाद हो जाएगा दोस्तों आठ, उसके बाद हो जाएगा एक और उसके बाद तीन। इधर क्या हो जाएगा हम लोगों के सामने पाँच हो जाएगा, फिर हम लोगों के सामने नौ हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, चार हो जाएगा और क्या हो जाएगा दोस्तों छः हो जाएगा। तो हो गया पूरा का पूरा हम लोग बदल दिए। अब कह रहा है कि बाएं से चौथा अक्षर क्या होगा, देखिए ना एकदम पूरा पहला को देखिए हम यहाँ पर सब चीज आपके सामने, पहला को छठे से बदलना है, देखिए पहला को छठे से बदले हैं कि नहीं, छठा कौन सा है देखिए अब कह रहा है कि पहले को छठे से, एक दो तीन चार पाँच छः, तो दो है, तो देखिए पाँच के जगह दो और दो के जगह पाँच गया कि नहीं। उसी प्रकार से इसको करना है, दूसरे वाले को सातवें से बदलना है, उसी प्रकार से तीसरे वाले को क्या करना है दोस्तों आठवें से बदल देना है, चौथे वाले को हम लोग इस तरीके से नौवें से बदल देना है, पांचवें वाले को दसवें से बदल देना है, इसी तरीके से बदले। देखिए सब चीज बदल के नीचे लिख दिया, यानी दो के जगह पाँच हो गया, पाँच के, उसी प्रकार से सात के जगह यानी नौ के जगह सात और सात के जगह नौ, तो नीचे बदल दिए। यानी जब व्यवस्थित कर दिए, इन सभी को व्यवस्थित करने के बाद दायां से कहा है चौथा, तो अब दायां कौन साइड होता है, तो दायां हम लोगों का ई साइड होता है, यानी कि यहाँ पर देखा जाए ये हुआ हम लोगों का बायां साइड, यहाँ पर क्लियर कर दिए, ये हो गया बायां, और ई साइड में आपका क्या होता है दोस्तों दायां होता है, यहाँ पर लिख दिए। अब ई साइड से चौथा जा रहे हैं, एक दो तीन चार, ये देखिए कौन सा हो जाएगा, नौ हो जाएगा। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दोस्तों, दूसरा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। यानी व्यवस्थित करने के बाद हम लोगों का कौन सा हो जाएगा, तो दाएं से चौथा, क्योंकि दायां ई साइड में होता है, यहाँ पर लिख भी दिए कि दायां कौन साइड में लेना है, ई साइड में, और बायां देखिए बायां का इधर हुआ तो दायां उस साइड होगा, और हमेशा फिक्स है कि दायां इधर ही लेना है। तो आपका आंसर क्या निकलेगा, नौ, यानी दायां से चौथा, तो चौथा पे देखिए हम लोगों का नौ है।
अगला प्रश्न देखा जाए हम लोगों के सामने दिया है सातवां नंबर आकार है कि अच्छा ये वाला तो अभी करवा चुके हैं। तो देखिए जैसे दिया गया हम लोगों के सामने सातवां नंबर क्वेश्चन की निम्नलिखित में से पांच में से चार किसी प्रकार से समान है, उन समूह में से एक ऐसा समूह से नहीं आता है। यानी देखिए इस टाइप का क्वेश्चन अभी करवाया तो उसी तरीके से इन चारों ऑप्शन में से क्या है दोस्तों कि एक अलग आना चाहिए। तो देखिए इसको कैसे अलग करेंगे, यानी यहाँ जैसे ज्वार हो गया, गेहूं हो गया, धान हो गया, सरसों हो गया, तो कौन सा इनमें से अलग होना चाहिए। तो देखिए सरसों हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा दोस्तों, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा, क्योंकि सरसों हम लोगों का क्या हो जाएगा, तिलहन में आएंगे, यानी कि यहाँ पर क्या कर सकते हैं, तिलहन फसल, ये क्या हो जाएगा, तिलहन फसल। ये सभी स्पेशल जो है सरसों का प्रयोग किसके लिए करते हैं, तो तेल निकालने के लिए स्पेशल एकदम उसी के लिए होता है, यानी तिलहन फसल होता है। बाकी ये सभी अलग हो जाएगा, धान हो गया, ज्वार हो गया, गेहूं हो गया, तो ये सभी अलग हो जाएगा। लेकिन सरसों मतलब इन समूहों से अलग हो गया, सरसों सरसों जो है इन तीनों से, क्योंकि सरसों एक क्या है, तिलहन फसल है, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए आप समझ लीजिए। देखिए ज्वार हो गया, गेहूं हो गया, धान हो गया, तो ये सभी एक अलग समूह, ये सब तो बीज के अंदर, लेकिन सरसों को हम लोग स्पेशल किसके लिए होता है दोस्तों, वो तिलहन फसल में ही आते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बाकी जगह पर थोड़ा बहुत यूज हो जाए उससे मतलब नहीं, लेकिन मुख्य जो उद्देश्य है तो तिलहन फसल के अंतर्गत रखा गया है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो देखिए जैसे आठवां प्रश्न दिया गया, इसको कैसे करेंगे, यदि हरा को सफेद, सफेद को काला और काला को नीला, नीला को गुलाबी और गुलाबी को नारंगी और नारंगी को बैंगनी, तो भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के पट्टी का रंग कैसा होता है। यहाँ पर क्या पूछा है दोस्तों, क्वेश्चन यहाँ से है, यानी भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का तीसरा पट्टी का रंग क्या होगा। जो देखिए सवाल को करना कैसे है और क्या उद्देश्य से पूछा गया है, यानी राष्ट्रीय ध्वज की तीसरी पट्टी यानी कि क्या होना चाहिए दोस्तों, तो आपको पता है। अभी देखिए बहुत सारा स्टूडेंट का इसमें भी गलती होगा क्योंकि उसको पता ही नहीं कि क्या आंसर होना चाहिए। राष्ट्रीय इस जगह पर हो जाएगा ध्वज की, यानी कि रुक जाइए, इस जगह पर हम लोगों का ऐसे लिखना होगा ना, यहाँ पर हो जाएगा ध्वज, इसको कर लेते हैं राष्ट्रीय ध्वज, ठीक है। कि तीसरी पट्टी यहाँ पर क्या हो जाएंगे दोस्तों, तीसरी पट्टी, आपको पता होना चाहिए कि तीसरी पट्टी का रंग कैसा होता है। तो तीसरी पट्टी का रंग हम लोगों का कैसा होता है, तो तीसरी पट्टी का रंग आपको पता है हरा होता है, यानी तीसरी पट्टी का रंग क्या होता है दोस्तों, हरा होता है। अब देखिए हरा को क्या कहा गया है, यानी कि हरा को सफेद कहा जाए। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है दोस्तों, हरा को सफेद कहा जाए, यानी हरा के लिए आपका क्या हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर, यानी हरा के बदले आप क्या प्रयोग करेंगे, हरा तो होता है, यानी इसका प्रयोग ना करके आप क्या करेंगे, सफेद हो जाएगा।
तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। यानी कोडिंग डिकोडिंग का सवाल दिया गया ना, इसीलिए राष्ट्रीय ध्वज का तीसरी पट्टी का रंग हरा होता है और हरा को उसने क्या कहा है, सफेद कहा गया है। तो ऑप्शन नंबर आपका देखिए ना, आपने देखा होगा कि इस तरीके का हम लोगों का झंडा होता है, <clears throat> यहाँ पर राष्ट्रीय ध्वज इस तरीके से आपने देखा होगा कि यहाँ पर उसके बाद इस तरीके से होता है, बीच में यहाँ पर देखिएगा इस जगह पर होगा। तो राष्ट्रीय ध्वज का तीसरी पट्टी का रंग यानी ये वाला रंग आपसे पूछा गया है तो वो हरा होता है, लेकिन कोडिंग किया गया है तो हरा के लिए क्या प्रयोग होगा, सफेद होगा। अगला प्रश्न देखा जाए नौवां नंबर क्वेश्चन, इसको कैसे करेंगे। कहा जा रहा है कि जैसे देखिए यहाँ पर कह रहा है कि यदि G E R M A N Y यानी कि यहाँ पर देखा जाए दोस्तों कि जर्मनी शब्द को प्रत्येक अक्षरों को वर्ण क्रम में व्यवस्थित किया जाए तो अक्षरों की स्थिति अपरिवर्तित रहेगा। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, देखिए सबसे बेस्ट तरीका बता दें। सबसे पहले इसको लिख लीजिए, जैसे जी यहाँ पर हो जाएगा ई, उसके बाद हो जाएगा आर, उसके बाद एम, उसके बाद ए, फिर एन और क्या लिखा है दोस्तों वाई। तो इसको वर्ण क्रम में व्यवस्थित करना है। वर्ण क्रम यानी कहने का मतलब वो क्या कहना चाह रहा है कि पहले ए वाला आएगा, वर्ण वर्ण क्रम का मतलब ए बी सी डी में, यहाँ से क्या करना है दोस्तों ए से लेकर हम लोगों को जेड तक में व्यवस्थित करना है। तो ठीक है, तो ए ले लिए, ए के बाद क्या आना चाहिए, ए के बाद तो और कुछ नहीं है, यहाँ पर ई आएगा, ठीक है, ई को ले लिए। ई के बाद क्या आना चाहिए, तो ई के बाद जी आना चाहिए, ठीक है, जी ले लिए, यानी ए ले लिए, ई ले लिए, उसके बाद जी ले लिए। जी के बाद देखा जाए फिर क्या आ जाएगा, तो एम आ जाएगा, यानी यहाँ पर क्या आ जाएगा दोस्तों एम आ जाएगा। एम को ले लिए, फिर क्या आ जाएगा हम लोगों के सामने एन हो जाएगा, एन के बाद आर हो जाएगा और फिर क्या आ जाएगा दोस्तों वाई हो जाएगा। तो देखिए कितने अक्षर अपरिवर्तित रहे, यानी खुद उसी जगह पर रहा। तो देखिए इस ई को देखिए जहां का जहां उसी जगह पर रह गया, एम को देखिए जहां पर है उसी जगह पर रह गया, वाई को देखिए जहां पर है उसी जगह पर रह गया। तो तीन ऐसे अक्षर है जो अपरिवर्तित रहा, यानी अपना स्थान में कोई परिवर्तन नहीं है, उसी जगह पर है, यानी वर्ण क्रम में व्यवस्थित करने पर। इसी को बोलते हैं वर्ण क्रम। ये क्या होता है दोस्तों, यानी वर्ण क्रम, इसी को हम लोग बोलते हैं वर्ण क्रम, यानी ए से लेकर जेड तक में व्यवस्थित करना ही वर्ण क्रम हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, इस प्रश्न का आंसर होगा। अगला प्रश्न देखा जाए दोस्तों दसवां नंबर क्वेश्चन दिया है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हर्ष पश्चिम की ओर पैंतालीस मीटर चलता है, फिर बाईं ओर मुड़ता है। तो देखिए अगर यहाँ से चला चला जाए, यानी ये देखिए हर्ष को यहाँ से ले लेते हैं, लेकिन इससे बताने से पहले एक बात और बताना चाहते हैं। ऊपर में हम लोगों के सामने क्या होता है दोस्तों, उत्तर होता है, ये उत्तर होता है, और नीचे आपका क्या लेना है दोस्तों, दक्षिण लेना है। इस बात को कभी नहीं, क्योंकि अभी और एक प्रश्न इसी टाइप का देखने को मिलेगा। और ये होता है हम लोगों का पूर्व, इसके जस्ट अपोजिट में इस जगह पर क्या करना है दोस्तों, पश्चिम। तो छोटा सा लिख दिए पश्चिम, लेकिन सब चीज समझ में आएगा, रटना नहीं है। ऊपर में उत्तर हो गया और नीचे दक्षिण होता है, और ये वाला पूर्व हो गया, इसके अपोजिट में क्या होता है दोस्तों, पश्चिम होता है। तो हर्ष पश्चिम की ओर यहाँ पर ले लेते हैं, यानी कि 45 मीटर चलता है। उसके बाद बाईं ओर मुड़ता है और 25, तो बायां किधर होगा, यानी इधर आ रहे हैं तो देखिए ऊपर में दायां, इस साइड में बायां होगा और 25 मीटर चलता है, तो हमने चला दिया, यानी 25 मीटर चलता है, ठीक है। उसके बाद वह फिर से बाईं ओर मुड़ता है और 21 चलता है। देखिए यहाँ से यहाँ तक दूरी क्या ले लेते हैं दोस्तों, 21 ले लेते हैं, क्योंकि उसने कहा है कि बाईं ओर मुड़ता है। फिर हम लोगों के सामने बाईं ओर मुड़ता, अच्छा अच्छा 21 मीटर, 21 मीटर चलता है। फिर वह बाईं ओर मुड़ता है, यानी कि बाईं ओर मुड़ता है और 18 चलता है। देखिए बाईं ओर मोड़ लेते हैं, यानी इधर दायां हो जाएगा तो बायां, यानी यहाँ से यहाँ तक इतना दूरी क्या ले लेते हैं दोस्तों, 18 ले लेते हैं, यानी बाईं ओर मुड़ता है और 18 मीटर चलता है। उसके बाद वह दाईं ओर मुड़ता है और 23 मीटर चलता है, तो दाईं ओर मोड़ लेते हैं, तो यहाँ से हम लोगों का 23 मीटर चला देते हैं। इस जगह पर क्या हो जाएगा दोस्तों, 23 मीटर, यानी ये वाला जो दूरी होगा हम लोगों के सामने क्या हो जाएगा दोस्तों, इधर ले लेते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं, आ, कहीं भी लिख सकते हैं, उसमें दिक्कत नहीं है, इस इस जगह पर ही लिखना ठीक रहेगा मेरे लिए। इसको कर देते हैं यहाँ पर तेईस। उसने कहा है देखिए ना कि वह दाईं ओर मुड़ता और तेईस मीटर चलता है और अंत में वह बाईं ओर मुड़ता है, तो इधर दाएं यानी बाईं ओर मुड़ता है और सैंतीस मीटर चलता है। तो यहाँ से यहाँ तक का दूरी क्या ले लिए दोस्तों, सैंतीस मीटर चलता है। देखिए ना उसने क्लियर किया है कि सैंतीस मीटर चलता है। अगर इसको सैंतीस मीटर हम लोग ले लेते हैं, सैंतीस मीटर चलता है, तो हर्ष अब किस दिशा में, और सभी घुमाव क्या है नब्बे डिग्री, तो सब हम नब्बे डिग्री पर ही लिए हैं। देखिए यहाँ से क्लियर है कि ये कौन जैसे इस तरीके से करते हैं तो ये क्या होता है नब्बे डिग्री, यहाँ से यहाँ नब्बे डिग्री, सब कौन मेरा नब्बे डिग्री, यहाँ से यहाँ नब्बे डिग्री, सब कौन, यहाँ देखिए यहाँ भी नब्बे डिग्री, सब जगह नब्बे डिग्री का ही कौन हम लिया, ऐसा कहीं नहीं है कि कोई अलग कौन लिया है, तो नब्बे डिग्री है, तो सभी घुमाव है। तो अब वह किस दिशा में, वही करा अब हर्ष किस दिशा में, तो उत्तर दिशा। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, सही होगा। लगता है कि बहुत बड़ा क्वेश्चन दे दिया, हमसे बनबे नहीं करेगा, और ऐसा प्रश्न बहुत सारा स्टूडेंट देखते ही धमाधम स्किप करने लगा कि सर हम क्या करें हम क्या करें। तो करना कुछ नहीं, समझना, जो तरीका बताए बस उस पर फोकस कीजिए, आपसे आराम से प्रश्न हो जाएगा। अगला प्रश्न देखा जाए ग्यारह नंबर क्वेश्चन दिया है, दी गई आकृतियों में उस आकृति का चयन कीजिए जिसमें प्रश्न आकृति छुपी हुई है। यानी कहने का मतलब ये वाला जो फिगर है ए में होगा, बी में होगा, सी में होगा, डी में होगा, किस ऑप्शन में होगा। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं कि ए में नजर है क्या, वैसा फिगर हम लोगों के सामने बन पाएगा, नहीं बन पाएगा। बी में अगर देखने के लिए चलेंगे तो भी नहीं बन पाएगा, सी में देखने के लिए चलेंगे तो भी नहीं बन पाएगा, तो डी इस प्रश्न का आंसर होगा। लेकिन कहाँ पर, वो भी तो दिखाना होगा कहाँ पर, खाली कहाँ देने से नहीं होगा। तो यहाँ से ही देखिए, यहाँ इधर और उसके बाद हम लोगों के सामने इधर, तो ये देखिए सब चीज दिखा दिए। जैसा देखिए एक एक और यहाँ पर तीन बार इस तरीके से क्या हुआ है, तो तीनों बार हम करके भी दिखा देते हैं कि कहाँ पर बना, आराम से एकदम दिखा सकते हैं। यहाँ पर हो गया, ये देखिए ये, और इधर से इधर ये वाला यहाँ से जाएगा यहाँ पर, और इसके बाद इधर से देखिए वैसा ही एकदम हूबहू दिख रहा है ना।
तो ऑप्शन नंबर आपका डी क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। बस देखते ही आंसर हो जाएगा, बशर्ते आपको समझना होगा तरीका कि क्या है और कैसे करते हैं। अगला प्रश्न कहा जाए दोस्तों, कोडिंग डिकोडिंग का सवाल दिया गया है। जैसे कि हम लोगों का ग्लोइंग को इस प्रकार से लिखा है, तो उसी प्रकार से ओबियस को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो देखिए बताते हैं कितना इंपॉर्टेंट है, और हाँ बहुत सारा स्टूडेंट धमाधम स्किप होगा। तो जी, उसके बाद एल, ओ, फिर हो जाएगा डब्लू, यहाँ पर आई, कोडिंग डिकोडिंग है ना, तो एन और जी। अब क्या क्या है, इसको इस तरीके से लिख दिया है, यानी यहाँ पर लिख दिया है जी, उसके बाद लिख दिया है जी, उसके बाद लिख दिया आई, कुछ भी लिख सकता है इधर उधर, जी I L, उसके बाद एन ओ डब्लू, इसका कोई मीनिंग नहीं निकल सकता। तो उसने क्या किया अभी बता दें, अभी बताएं पीछे, तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों वर्ण क्रम। ये क्या हो जाएगा, वर्ण क्रम। यानी कहने का वर्ण क्रम का मतलब क्या होता है, तो आपको अभी बता चुके हैं कि ए से लेकर आपको क्या करना है, यानी जेड तक आपको व्यवस्थित करना है दोस्तों ए बी सी डी के क्रम में। तो देखिए आपको पता है कि जब इसको ए बी सी डी के क्रम में व्यवस्थित करने जाएंगे तो इन सभी में ए बी सी डी सब तो है नहीं कहीं, तो जी से ही व्यवस्थित किया। देखिए जी जी, उसके बाद आई आया बढ़ते हुए क्रम, उसके बाद एल हो गया, एल के बाद एन हो गया, एन के बाद ओ हो गया, ओ के बाद डब्ल्यू, एकदम यानी उसने क्या किया दोस्तों, वर्ण क्रम में व्यवस्थित किया। तो इसी तरीके से आप इसको ले लेते हैं, यानी वर्ण क्रम में, यानी कि वर्ण क्रम में एकदम लेना ओ, उसके बाद हो जाएगा बी, उसके बाद भी आई, उसके बाद ओ यू और एस। तो इसको आप क्या करेंगे दोस्तों, वर्ण क्रम में व्यवस्थित कर देंगे। तो देखिए जैसे ही वर्ण क्रम में व्यवस्थित करने जाएंगे तो हम लोगों के सबसे पहले क्या आएगा, तो बी आएगा। यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों, बी आएगा। बी लेने के बाद और कौन सा इसके नज़दीक में आ रहा है, तो यानी आई हो जाएगा। बी के बाद क्या आना चाहिए दोस्तों, आई आना चाहिए, ठीक है। तो आई ले लिया। आई के बाद उसके नज़दीक में देखा जाए तो क्या आ जाएगा, ओ हो जाएगा, यानी एक बार ओ, फिर यहाँ पर ओ है इस जगह पर, यानी दो बार आपका क्या आ जाएगा, ओ हो जाएगा। तो दो बार ओ ले लिए। ओ के बाद और क्या आएगा, तो ओ के बाद यू, अच्छा ओ के बाद एस आ जाएगा, तो एस ले लिए, यानी ये वाला एस, एस के बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, यू हो जाएगा, और यू के बाद आपका भी हो जाएगा। तो देखिए किस ऑप्शन में मिल रहा है, बी आई डबल ओ, उसके बाद एस यू भी। ये देखिए ऑप्शन नंबर सी को देखिए हूबहू मिल रहा है, तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सी सही होगा। तो ये वाला कोडिंग डिकोडिंग थोड़ा अलग टाइप में है। क्या क्या उसने वर्ण क्रम में, यानी कहने का मतलब इसको अरेंज करते हुए बढ़ते क्रम में रखा हुआ है सबको, यानी तब जाके आपका आंसर निकलेगा। देखिए ना, आपको एक बात समझ में आ रहा है, वर्ण क्रम का मतलब ए से लेकर जेड तक, जैसे बी हो गया, सी हो गया, इस तरीके से क्रम में व्यवस्थित। तो जो लेटर मिल रहा है उस पे जाना है, इन्हें कि आप सब क्रम से ही मिलेगा, तो जो जो दिया गया उसके अनुसार चलना है, तो आपका आंसर निकल गया।
अगला प्रश्न देखा जाए दोस्तों, तेरह नंबर क्वेश्चन दिया है कि दिए गए विकल्पों में से विषम युग्म को चुनिए। वही बात अभी इस टाइप का क्वेश्चन बहुत सारा करवाए हैं, जैसे इन चारों ऑप्शन में से क्या होना चाहिए, कभी भी विषम आ गया समूह से संबंधित नहीं है तो वो सभी का मतलब एक ही होता है। तो इस जगह पर क्या होगा, जैसे कि गुड़, उसके बाद लिखा है गन्ना, उसके बाद सड़क, उसके बाद लिखा है डामर, बोरी, उसके बाद जूट और दीवार और ईंट, तो कौन सा होना चाहिए। तो देखिए यहाँ अगर देखा जाए तो जूट से ही हम लोगों का बोरी बनता है। देखिएगा आप, जो बोरा होता है जूट वाला होता है, उसी प्रकार से ईंट से क्या बनता है दोस्तों, दीवार बनता है। सड़क के लिए हम लोगों का यानी डामर का प्रयोग किया जाता है। लेकिन यहाँ पर देखिए क्या किया है, इसमें क्या कर दिया दोस्तों, उल्टा रखा है, बल्कि इधर होना चाहिए हम लोगों का क्या होना चाहिए, उल्टा रख दिया। ई साइड में अगर गुड़ रहता है और ई साइड में हम लोगों का गन्ना रहता है तब जाके सही होता है, क्योंकि गन्ना से हम लोगों का गुड़ बनता है। क्या गुड़ से हम लोगों का गन्ना से यहाँ पर उल्टा रखा है, यहाँ पर क्या रखा है दोस्तों, उल्टा रख दिया है, इसीलिए हम लोगों का इस प्रश्न का आंसर कौन सा सही हो जाएगा। देखिए ना, आपको देखने से पता चल रहा है कि ये वाला उल्टा रखा हुआ है, क्या होना चाहिए, मतलब गुड़ उस साइड में जाना चाहिए और इस साइड में आपका गन्ना आना चाहिए, लेकिन इधर से ही कर रहा है, इसी वजह से ये वाला क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। बाकी सभी में देखिए दीवार बनाने के लिए ईंट, यहाँ पर देखिए इस इस ऑप्शन में देखिए दीवार के लिए ईंट की जरूरत है, बोरी के लिए जूट का जरूरत है, उसी प्रकार से हम लोगों का सड़क के लिए डामर का, यहाँ पर क्या हम लोगों का गुड़ के लिए इस तरीके से उल्टा रख दिया। क्या गन्ना, गन्ना के लिए हम लोग उल्टा, मतलब ये वाला शब्द क्या लिख दिया, उल्टा लिख दिया, इसीलिए इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए क्या होगा दोस्तों, सही होगा। यानी कहने का मतलब इस प्रश्न का आंसर क्या होगा, ए होगा। इसमें क्या कर दिया, उलट, मतलब उल्टा शब्द को कर दिया, पहले गुड़ होना चाहिए उसके बाद गन्ना तब होता। अगला प्रश्न देखा जाए हम लोगों के सामने चौदह नंबर क्वेश्चन दिया और अभी इस टाइप का क्वेश्चन आपको बराबर करवाए हैं, तो देखिए अब इसको, लेकिन ऐसा नहीं कि वही क्वेश्चन है, अलग अलग क्वेश्चन है और अलग अलग तरीके के पूछे गए। कह रहा है कि सुरेश बिंदु ए से प्रारंभ करता है और नौ किलोमीटर उत्तर की ओर ड्राइव करता है, फिर बाईं ओर मुड़ता है। अगर यहाँ से हम लोग ले लेते हैं इस जगह पर, यहाँ से यहाँ तक नौ किलोमीटर, अभी आपको बता चुके हैं ना कि उत्तर आपको क्या लेना है, किसी भी हालत में ऊपर में लेना है, ये हो जाएगा हम लोगों का उत्तर। ऊपर में आपको हमेशा क्या रखना है, उत्तर रखना है, इस जगह पर आपका उत्तर होता है। जस्ट नीचे आपका क्या हो जाएगा, दक्षिण हो जाएगा, तो नीचे हमेशा दक्षिण रखना है। और इस साइड में अभी बोल चुके हैं कि यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, पूर्व हो जाएगा। इसके जस्ट अपोजिट में आपको क्या लेना है, पश्चिम लेना है। बस इतना करने के बाद आपका आंसर निकल जाएगा, यानी पूरब इस साइड में पश्चिम, ऊपर में उत्तर और नीचे दक्षिण। अब सुरेश बिंदु ए से प्रारंभ करता है, नौ किलोमीटर उत्तर की ओर ड्राइव करता है, फिर बाईं ओर मुड़ता है, तो बायां किधर हो जाएगा, यानी कि इस साइड में हो जाएगा, तो यहाँ से यहाँ तक बायां ले लेते हैं, ये हो गया नौ किलोमीटर।
और उसके बाद अब बाईं ओर मुड़ता है और चार किलोमीटर चलता है, तो इसको मान के चलिए चार किलोमीटर चलता है। फिर वह दाईं ओर मुड़ता है, तो देखिए ऊपर की ओर जा रहे हैं तो दायां किधर हो जाएगा, ई साइड में हो जाएगा, और दो किलोमीटर चलता है, तो इसको हमने ले लिया दो किलोमीटर, दो किलोमीटर है। फिर से वह दाईं ओर मुड़ता है और नौ किलोमीटर चलता है, फिर से दाईं ओर, तो दायां यहाँ से यहाँ तक मुड़ेगा, यानी यहाँ से यहाँ तक, तो नौ किलोमीटर चलता है, तो इसको ले लेते हैं हम लोग नौ किलोमीटर चलता है। फिर वह अंत में दाईं ओर मुड़ता है और एम पर पहुंचने के लिए, यानी दाईं ओर मुड़ता है और एम, तो ये है ए बिंदु और ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एम बिंदु हो जाएगा। तो दाईं ओर यहाँ से यहाँ पर पहुंचने के लिए ग्यारह चलता है, यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, ग्यारह चलता है, तो ठीक है ग्यारह चल दिए। तो देखिए एकदम बिल्कुल सही कह रहा है कि ग्यारह चल दिया। उसने कहा है, अब कहा है ए और एम के बीच की दूरी, तो ए और एम के बीच की दूरी निकाल लीजिए, यानी यहाँ से यहाँ तक का दूरी आपसे पूछा जा रहा है ए और एम, तो यानी ये दूरी को निकालने चलेंगे तो कैसे होगा, तो देखिए यहाँ से यहाँ तक टोटल दूरी क्या है दोस्तों, यहाँ पर देखिए नौ किलोमीटर हमने दिया है, देखिए ना वहाँ पर नौ किलोमीटर है, तो नौ किलोमीटर है, तो नौ किलोमीटर में तो ये दूरी चार किलोमीटर इधर घट जाएगा, तो ये दूरी कितना बचेगा हम लोगों के सामने, पाँच हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, पाँच किलोमीटर हो जाएगा। फिर से एक बार देखिए, अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है तो कैसे करेंगे, यानी ए से एम के बीच की दूरी, तो ये टोटल दूरी अगर नौ है तो नौ में से इतना सा दूरी तो यहाँ तक तो घट जाएगा ना, यहाँ तक घट जाएगा क्योंकि चार किलोमीटर है, तो चार किलोमीटर जब घट जाएगा तो बच्चा हम लोगों के सामने चार घट ही गया तो ये पाँच किलोमीटर हो जाएगा। ये एम के बीच की दूरी क्या आएगा, पाँच किलोमीटर आएगा। अगला प्रश्न क्या है दोस्तों, पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन। अब बराबर इस टाइप का क्वेश्चन देख रहे हैं आजकल आ रहा है, यानी इनइक्वालिटी वाला सवाल। तो देखिए नीचे एक कथन दिया गया है जिसके बाद विकल्पों में से चार निष्कर्ष दिए गए हैं और कथन के आधार पर ज्ञात कीजिए कि कौन सा निष्कर्ष सत्य है। तो देखिए प्रश्न को करने से पहले आपको एक रूल बता देते हैं जो कभी भी गलत नहीं होगा और जैसे ही प्रश्न होगा उसका आंसर ही निकल जाएगा। एक होता है बड़ा और एक क्या होता है दोस्तों, बड़ा बराबर, यहाँ पर दे देते हैं बड़ा बराबर और इसको बोलते हैं बराबर। एक होता है हम लोगों का छोटा, उसी प्रकार से एक होता है छोटा बराबर, एक होता है बराबर। तो देखिए घर में हम लोगों का तीन ही लोग रहते हैं, एक बड़ा लोग, एक बड़ा बराबर और एक क्या होता है दोस्तों बराबर, ये तीसरा। उसी प्रकार से एक छोटा होता है, एक छोटा बराबर होता है, एक क्या होता है बराबर होता है। तो घर में हम लोगों का तीन लोग रहता है, अगर यही तीन के अलावा कोई चौथा आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और कहने का मतलब क्या है, अपोजिट सिंबल, एक बड़ा आ गया एक छोटा आ गया, इधर से एक बड़ा छोटा, तो सिंबल गलत हो जाएगा। उसी तरीके से मान के चलिए इसी में कभी बराबर हो सकता है, इधर बराबर हो जाए ई साइड में तो ये भी गलत हो जाएगा, या बराबर कभी आपका ई साइड में आ जाए तो भी गलत, यानी अपोजिट सिंबल, यानी एक बड़ा छोटा कहीं भी दिखे तो उस बात को हम लोग क्या कर देंगे, गलत कर देंगे।
अब आते हैं क्वेश्चन पे, यानी और डिसीजन हमेशा कौन लेगा, घर में अगर बड़ा लोग है यानी ये है, अगर ये नहीं रहा मतलब सीरीज में अगर ये नहीं दिखा तब कौन लेना चाहिए, दूसरा लोग लेना। अगर ये भी नहीं दिखे तो फिर कौन लेगा, तीसरा लोग। इस तरीके इसी प्रकार से छोटा में देखना, अगर ये है तो यही वाला डिसीजन लेगा पहला नंबर व्यक्ति, अगर ये घर में नहीं रहा तो दूसरा नंबर लेगा, और दूसरा भी नहीं है तो तीसरा लेगा। इस तरीके से आपको चलना होगा। अब देखिए इन सभी बातों को अमल करते हुए यहाँ पर जैसे एक एक ऑप्शन को चेक करना है, ई और वाई, तो देख लेते हैं ई और वाई में अगर ई से आप वाई पे जा रहे हैं तो ई और वाई यहाँ पर है, तो देखिए एक इधर आ रहा है दोस्तों बड़ा का सिंबल, यहाँ पर देखिए इस जगह पर देखिए यहाँ पर एक बड़ा हो जा रहा है, एक इधर हो जा रहा है हम लोगों का छोटा बराबर, तो क्या बन पाएगा, नहीं, अपोजिट हो गया, एक बड़ा हो गया एक छोटा बराबर हो गया, तो ये कभी हो ही नहीं सकता है, यानी इस प्रश्न का आंसर ये वाला हो ही नहीं सकता है, तो इसको हटा लीजिए। अब देखिए इसमें चलते हैं आर और वाई में चलते हैं, तो कहाँ पर है आर और वाई, ये देखिए आर से वाई पे जा रहे हैं तो एक इधर है हम लोगों का छोट, इसको बोलेंगे छोटा बराबर, और ये है छोटा, तो घर में लेगा छोटा लोग डिसीजन, तो यानी कि वाई की ओर बड़ा क्या, बिल्कुल सही है। इसी तरीके से चलते हैं अब वाई और टी में, तो वाई और टी में यानी कि देखिए इसी जगह पर वाई और टी में, तो डिसीजन हम लोगों के सामने कौन ले रहा है दोस्तों, यहाँ पर यानी कि टी की ओर बड़ा किया हुआ है, तो जैसे कि वाई से यानी कि टी पे, तो बिल्कुल देख लेते हैं, यानी कि ये तो बड़ा है, जैसे आर और वाई में तो वाई बड़ा किया, ठीक है। अब हम लोगों के सामने चलना है वाई से और टी में, तो वाई से और टी में जा रहे हैं तो डिसीजन जैसे घर में एक लोग है तो वाई के साइड में बड़ा लगा है और ले रहा है, तो यही वाला सही हो जाएगा, यानी इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इसमें एक ही सिंबल है तो यही वाला डिसीजन लेगा। बाकी और इधर भी देख सकते हैं कि कौन सा हम लोगों का हो पाता है कि नहीं हो पाता है। जैसे Q और R को देख लेते हैं, जैसे Q और R, तो Q से R पे जा रहे हैं, तो Q से R पे जा रहे हैं तो लेना चाहिए बड़ा लोग, तो बड़ा लोग ले रहा है, तो ये तो ठीक है। उसी प्रकार से R और Y में जा रहे हैं, तो R और Y में जा रहे हैं तो डिसीजन देखिए ये वाला हम लोगों का बिल्कुल नहीं हो पाएगा, यहाँ पर जो ये वाला कर रहे हैं बिल्कुल क्या हो जाएगा दोस्तों, गलत हो जाएगा, यानी ये वाला भी हम लोगों का गलत होगा। क्यों गलत हुआ बता देते हैं। यहाँ पर देखिए एक रीजन क्यों गलत कर रहे हैं इसको, ये रीजन आप देख लीजिए, क्योंकि Y और T में चलेंगे ना तो Y और T में देखिए बड़ा कौन होना चाहिए, तो Y के साइड में बड़ा होना चाहिए, लेकिन बड़ा किसको कर रहा है यहाँ पर, T को बड़ा कर रहा है। इसमें देखिए T को क्या कर रहा है दोस्तों, बड़ा कर रहा है, इसी वजह से ये क्या हो गया, गलत हो गया। अब देखिए यहाँ पर जो होगा ना, इस प्रश्न का आंसर बिल्कुल ये वाला हो जाएगा। कैसे होगा, देखिए एकदम क्लियर हो जाएगा कि Q से R पे चलिए, देखिए Q से R पे जा रहे हैं तो देखिए एक हम लोगों का हम लोगों का बड़ा बराबर, उसके बाद बराबर, और यहाँ पर क्या है दोस्तों, बड़ा लोग है, तो डिसीजन कौन लेगा, बड़ा वाला लोग है, और सब एक साइड में सिंबल दिया गया है, तो बिल्कुल यहाँ पर Q को बड़ा कर रहा है तो Q बड़ा हो जाएगा। उसी प्रकार से और R और Y में चलिए, तो R से अगर Y पे जा रहे हैं तो यहाँ पर देखिए हम लोगों का हो जाएगा दोस्तों छोटा बराबर और छोटा, तो Y के साइड में यानी कि लगाया हुआ है, यानी कि Y के साइड में छोटा क्या है, तो बिल्कुल यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, सही होगा। इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, सही होगा, बाकी कोई नहीं होगा।
कि इस इस वाला प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला क्या हो जाएगा, सही होगा। काफी इंपॉर्टेंट है। आप देखिए ना, आप यहीं से चल रहे हैं कि क्यू से आर पे जा रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए तीन सिंबल है और सब एक ही साइड में सिंबल लगा हुआ है, यानी कि सब बड़ा बड़ा बराबर बराबर और बड़ा, तो डिसीजन बड़ा लोग लेगा। तो देखिए क्यू की साइड में बड़ा क्या है। उसी प्रकार से आर से वाई पे जा रहे हैं तो यहाँ पर हो जाएगा छोटा और छोटा बराबर और फिर छोटा, तो डिसीजन लेगा छोटा, यानी कि वाई में जाएगा। तो बिल्कुल इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा, सी सही होगा। तो उम्मीद करते हैं आप सारे प्रश्न को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल में पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी video डालना तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ओके दोस्तों, थैंक यू.